नमस्कार, मेरा नाम है बिलाल और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं हमारी आज की एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सी क्लास में। हम लोग मुख्य तौर पर अपनी क्लास नाइन्थ के जो हमारे प्यारे बच्चे हैं उन सभी के साथ बात कर रहे हैं और कक्षा नाइन्थ के प्यारे बच्चों के साथ बात करते हुए हम लोग आप सभी के सामने प्रेजेंट कर रहे हैं दोस्तों क्या हमारा ये Uday Batch. जी हाँ, आप सभी को पता है जो हमारे class 9 के प्यारे बच्चे हैं उन सभी के साथ हमारे अलग अलग सब्जेक्ट जैसे इंग्लिश हुआ, मैथ हुआ, social science हुआ, आप देखते हैं कि आपके साइंस के अंदर जो आपके अलग अलग भाग हैं, हिस्ट्री, आपका फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, उसके अंतर्गत आप देखते हैं कि हमारी टीम पूरे तौर पर आपके सामने फ्री ये पूरे के पूरे Batch को लेकर आई है। और इसके अंतर्गत हम लोग जो हमारा social science वाला भाग होता है या फिर जो सामाजिक अध्ययन वाला हमारा भाग होता है दोस्तों, उसको आप लोग मेरे साथ डिस्कस कर रहे हैं, है ना। तो सामाजिक अध्ययन ये आप देखते हैं कि दोस्तों हमारा चैप्टर है और इस सामाजिक अध्ययन वाले चैप्टर के अंतर्गत हम लोग मुख्य तौर पर आप सभी के साथ भारत का भौगोलिक स्वरूप, ये जो हमारा चैप्टर है इसको आप सभी के सामने रख रहे हैं। और आपको ये कहां पर मिलता है, ये वाला जो आपका चैप्टर है ये आपको भूगोल के अंतर्गत मिलेगा, ठीक है। जो आपका ज्योग्राफी वाला पोर्शन है वहां पर आप लोग इस चैप्टर को दे, आपको देखते हैं। और अब तक हम लोग इस चैप्टर का लेक्चर नंबर वन डिस्कस कर चुके हैं। तो जिन बच्चों ने इसका लेक्चर नंबर टू नहीं देखा, आज हम लोग लेक्चर टू कर रहे हैं, पहले वो लेक्चर वन को देखें ताकि वो इस चैप्टर को और अच्छे तरीके से समझ सकें, ठीक है दोस्तों। चलिए, तो यहां पर तो हमने समझा कि हम लोग लेक्चर नंबर करने वाले हैं टू, चैप्टर का नाम होगा भारत का भौतिक स्वरूप, ज्योग्राफी यानी कि भूगोल के अंतर्गत हमें यह चैप्टर दिखता है। डिस्कशन करते हैं दोस्तों कि हमारी आज की इस क्लास में आप और मैं किन किन चीजों को पढ़ेंगे। हम लोग सबसे पहले आप सभी के साथ uttarii maidaan, है ना। तो भारत अगर आप लोग देखें दोस्तों कि भारत के अंतर्गत हमें पर्वत भी दिखते हैं, उसी के साथ साथ हमें पठार भी दिखते हैं, उसी के साथ साथ हमें मैदान भी दिखते हैं, उसी के साथ साथ आपको दिखता है कि हमारे देश के अंदर द्वीप समूह भी हैं, है ना, यानी कि आइलैंड भी हैं, और उसी के साथ साथ हमारे देश में समुद्र का किनारा भी है। तो हम लोग अपनी पिछली क्लास के अंतर्गत मुख्य तौर पर आप सभी के साथ जो पर्वत है, हिमालय पर्वत, वो कैसे बना, उसकी कैसे उत्पत्ति हुई थी, वो पढ़ चुके हैं। हमारी आज की इस क्लास में पर्वतों के बाद हम लोग मैदानी भाग की बात करेंगे और इसको भी हम लोग उत्तरी मैदान के नाम से जानते हैं। और उसके बाद फिर हम लोग पठारों के बारे में पढ़ेंगे कि पठार होते क्या हैं, ठीक है। तो एक एक कर कर दोस्तों ये हमारे महत्वपूर्ण बिंदु रहेंगे और फिर हम लोग द्वीप समूह को भी आप सभी के साथ अपनी आज की इस क्लास में डिस्कस करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। चलिए, तो ये हमारे बिंदु होंगे दोस्तों जो अपन लोग आज की क्लास में पढ़ने वाले हैं। चलिए, तो यहां से हम लोग अब शुरुआत करते हैं दोस्तों, और सबसे पहले आप सभी के साथ डिस्कशन करते हुए हम लोग डिस्कशन करते हैं उत्तरी मैदानों के बारे में। देखिए, अपनी पिछली क्लास के अंतर्गत दोस्तों अगर आपको याद होगा तो हमने देखा था क्या कि अगर आप लोग भारत के अंतर्गत जो हमारे हिमालय के पर्वत देखते हैं, जहां से हमारे जो हिमालय के पर्वत खत्म होते हैं, अगर आपको याद होगा हमने अपने हिमालय को तीन भागों में बटा हुआ देखा था। सबसे ऊपर वाला जो भाग था दोस्तों उसे हम लोग क्या कहते हैं, उसे हम लोग महान हिमालय कहते हैं, याद है ना आपको? जी हाँ। उसके बाद जो हमारा बीच वाला भाग था उसे हम लोग किस नाम से पुकारते हैं दोस्तों, उसको हम लोग मध्य हिमालय के नाम से पुकारते हैं। क्या कहा जाता है इसको? इसको हम लोग मध्य हिमालय कहते हैं। और जो हमारा तीसरा वाला भाग था, जो सबसे निचला हिमालय का हिस्सा था, इसे हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों, इसे हम लोग शिवालिक कहते हैं। याद है ना, हमने अपने हिमालय के संदर्भ में इन तीन भागों को देखा था। सबसे ऊपर वाले भाग को महान हिमालय, इसके बाद ये था हमारा मध्य हिमालय और ये था शिवालिक। जहां हमारा शिवालिक खत्म होता है, जहां पर हमारे पर्वत यानी कि हिमालय खत्म हो गया, हिमालय के बाद भारत में आप देखते हैं कि मैदानी भाग शुरू होता है। तो जहां शिवालिक है, शिवालिक यानी कि हिमालय का आखिरी भाग है ना। अगर आप लोग हिमालय को देखें, ये हमारा शिवालिक हुआ, तो शिवालिक के आगे जो हमारी जमीन है, जो धरती है, जो भूमि है, वो मैदानी क्षेत्र है और उसी को हम लोग उत्तरी मैदान के तौर पर पुकारते हैं। पिछली क्लास में हिमालय के इन सभी भागों की विशेषताओं को पढ़ चुके थे। आज की क्लास में हम लोग हमारा ये जो शिवालिक के बाद उत्तरी मैदान है, ये कहाँ पर हैं, कैसे बने हैं, इनकी क्या-क्या विशेषताएं हैं, उनको हम लोग समझ रहे हैं। सबसे पहले दोस्तों अगर आप लोग ध्यान से देखें तो हम यहाँ पर देखते हैं कि भारत का ये जो हमारा उत्तरी मैदान है, है ना, अगर याद होगा दोस्तों कि ये जो पूरा का पूरा हमारा क्षेत्र रहा है, ये पूरा का पूरा क्षेत्र हमारा आप देखते हैं दोस्तों कैसा रहा है, ये पूरा का पूरा क्षेत्र हमारा हिमालय का क्षेत्र है। ये जो लाल लाल क्षेत्र यहाँ पर मैंने आपके सामने दिखाया है, और जहां पर हमारा हिमालय का क्षेत्र खत्म हुआ, यहाँ पर आप देखते हैं हिमालय का क्षेत्र खत्म हुआ, उसके बाद ये जो पूरा का पूरा क्षेत्र है ये क्या कहलाता है दोस्तों, इसको हम लोग कहते हैं हमारे मैदान। ये भारत के मैदानी भाग हैं, शिवालिक के नीचे है ना, जो हिमालय का सबसे आखिरी भाग है, उसके बाद हमारा पूरा उत्तर का मैदान शुरू होता है। और उत्तर का मैदान जो है दोस्तों उसको आप देखते हैं कि इसको हमने तीन भागों के अंतर्गत बटा हुआ देखा है। सबसे पहला भाग कहलाता है जो सिंधु नदी के कारण बना है, दूसरा कहलाता है गंगा नदी से बना हुआ हमारा उत्तर का मैदान, और तीसरा कहलाता है ब्रह्मपुत्र। तो भारत का जो मैदानी क्षेत्र है इसको हम लोग उत्तरी मैदानी क्षेत्र कहते हैं। इसका जो पहला भाग है वो पंजाब, आ, पंजाब का पठारी भाग, पंजाब का मैदानी भाग कहलाता है। दूसरा कहलाता है हमारा गंगा का मैदानी भाग, और तीसरा कहलाता है ब्रह्मपुत्र, है ना। तो एक एक कर कर हम लोग इन तीनों की विशेषताओं को पढ़ेंगे और इनको समझने की कोशिश करेंगे। हम देखते हैं कि मुख्य तौर पर जो हमारी नदियां थीं, है ना दोस्तों, आप सभी को पता है कि जो हमारी नदियां थीं वो ऊपर से बहती हुई नीचे आई, है ना। चलिए मैं आपको दोबारा से यहां पर बताने की कोशिश करता हूं ताकि आप लोग और अच्छे तरीके से समझ सकें कि हिमालय से हमारी नदियां ऊपर से नीचे की तरफ मैदानी भाग में आई। अब नदियां तो आई, इन नदियों के अंतर्गत आप सभी को पता है कि दोस्तों हमने क्या देखा था, इन नदियों के अंतर्गत हमने पानी को देखा था, है ना। तो ये जो पानी था ये तो मैदानी भाग में आगे चला गया। मैदानी भाग के अंदर आप देखते हैं जिस जगह सपाट होने की वजह से जो पानी था वो तो आगे बढ़ गया, लेकिन जो पहाड़ों से आई हुई कीचड़ थी, गाद थी, वो क्या हुई, वो इस मैदानी भाग में जम गई। तो मैदानी भाग बना कैसे है? ये जो भारत का पूरा मैदानी भाग बना है, ये बना कैसे? ये बना ऐसे कि भाई हिमालय पर्वत से आप देखते हैं कि नदियां बहीं, ये नदियां जब पहाड़ों से नीचे की तरफ आई तो नीचे की तरफ आने की बाद क्योंकि ये जगह समतल रही थी, आप यहाँ पर बिल्कुल सपाट मैदान सप, सपाट क्षेत्र देखते थे, तो जो पानी था वो तो आगे बह गया और पानी आगे बहकर आप देखते हैं कि ये समुद्र में जा गिरा। लेकिन जो इस नदी के अंतर्गत आई हुई हमारी गंदगी थी, कीचड़ थी, यही गंदगी और कीचड़ मैदानी भाग में जम जाती है और जो मैदानी भाग को निर्मित करती है, है ना। तो आप देखें कि लाखों सालों के अंतर्गत आप देखते रहे कि हमारे पहाड़ों से आप देखते हैं कि दोस्तों मिट्टी आती रही और ये जो मिट्टी हमें मैदानी भागों के अंतर्गत मिलती है इसको हम लोग जलोढ़ मिट्टी कहते हैं। क्या कहा जाता है दोस्तों? इसको हम लोग जलोढ़ मिट्टी कहते हैं। और भारत का अगर हम लोग उत्तरी मैदान का क्षेत्र देखें, ये जो हमारा पूरा का पूरा उत्तरी मैदान का दोस्तों अगर आप लोग क्षेत्र देखते हैं, ये कितना बड़ा है, इसकी जो टोटल अगर आप लोग क्षेत्रफल देखें तो दोस्तों वो सात लाख वर्ग किलोमीटर के आसपास है। तो एक बहुत बड़ा क्षेत्र आप देखते हैं कि ये हमारे उत्तरी मैदान का है जो भारत के अंतर्गत बना हुआ है। और इसके अंतर्गत आप देखते हैं कि दोस्तों लगभग दो लाख दो हजार, दो हजार चार सौ किलोमीटर लंबा है ये, और इसके अंतर्गत दो सौ चालीस से तीन सौ बीस किलोमीटर की चौड़ाई हमें दिखती है। तो इसकी चौड़ाई कितनी है वो हमने देखी। पूरा क्षेत्रफल कितना है, इसका जो पूरा क्षेत्रफल है वो सात लाख वर्ग किलोमीटर है। उसके साथ अगर हम लोग इसकी लंबाई की बात करें कि ये कितना लंबा है तो इसकी लंबाई 2400 किलोमीटर है। और अगर हम लोग इसकी चौड़ाई की बात करते हैं दोस्तों तो चौड़ाई वो आप देखते हैं कि 240 से 320 किलोमीटर के आसपास हमारे उत्तरी मैदानों की हमें दिखती है। और ये जो हमारे उत्तरी मैदान है ये मुख्य तौर पर आप लोग देखते हैं कि इनको हमने तीन कैटेगरी के अंतर्गत बांटा है। पहला हमारा कहलाता है पंजाब का मैदान, दूसरा कहलाता है गंगा का मैदान और तीसरा कहलाता है हमारा ब्रह्मपुत्र का मैदान। ठीक है, तो पहाड़ों के नीचे ही हमारे मैदानी क्षेत्र शुरू होता है। मैदानी क्षेत्र के अंदर आप देखते हैं कि पहाड़ों से आने वाली जो पानी की नदियां थीं, उन्हीं नदियों के आगे बह जाने की वजह से जो जलोढ़ मिट्टी यहाँ पर बनी उसी ने मैदानी क्षेत्र को बनाया। इसका जो टोटल क्षेत्रफल रहा दोस्तों वो सात लाख वर्ग किलोमीटर रहा। इसकी अगर आप लोग लंबाई की बात कर रहे हैं तो वो दो हज़ार चार सौ किलोमीटर है। और वहीं पर अगर हम लोग बात करते हैं इसकी मुख्य तौर पर चौड़ाई के बारे में तो वो आप दो सौ चालीस से तीन सौ बीस किलोमीटर के आसपास देखते हैं। और हमारा जो पूरा उत्तरी मैदान है वो तीन भागों में बटा हुआ है, पंजाब का मैदानी क्षेत्र, गंगा का और ब्रह्मपुत्र का। चलिए एक एक कर कर हम लोग हमारा ये जो पूरा का पूरा उत्तरी मैदान है इसकी हर एक भाग की विशेषता को देखते हैं। और सबसे पहले हम लोग उत्तरी मैदान में यहाँ पर हमारा जो पंजाब का मैदान है उसको डिस्कस कर रहे हैं। किसको? पंजाब का मैदानी क्षेत्र। ठीक है जी हाँ, ये क्या है दोस्तों, ये है हमारा पंजाब का मैदानी क्षेत्र जिसको हम लोग यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं। ठीक है, तो पीछे अगर आपने ध्यान से देखा होगा ये वाला जो हमारा पोर्शन है सबसे पहला वाला, ये कहलाता है पंजाब का मैदानी क्षेत्र, इसको हम लोग यहाँ पर समझते हैं। तो अगर आप लोग देखें कि उत्तरी मैदान के पश्चिमी भाग को क्या कहा जाता है, उत्तरी मैदान का जो पश्चिमी भाग है, अगर आप लोग देखें दोस्तों यहाँ पर, तो उत्तरी मैदान का जो पश्चिमी भाग है ये हमारा उत्तर होता है, ये हमारी उत्तर दिशा होती है, है ना दोस्तों, ध्यान से देखिएगा, ये हमारी उत्तर दिशा है, ये हमारी आपको पता है कि पूर्व दिशा है, ये हमारी दक्षिण दिशा होती है, और उसी के साथ साथ आपको पता है कि ये हमारी कौन सी दिशा होती है दोस्तों, पश्चिम दिशा होती है। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि हमारे पंजाब का मैदान कौन सी दिशा में है, क्या ये उत्तर में है? नहीं। क्या ये क्या ये पूर्व में है? नहीं। क्या ये दक्षिण में है? नहीं। हमारा जो पंजाब का मैदान है ये पूरा का पूरा क्षेत्र पश्चिम दिशा में पड़ रहा है, है ना। इसको हमने यहाँ पर डिस्कस किया। तो आप देखते हैं कि हमारा जो पूरा का पूरा उत्तरी मैदान है, इसका जो पंजाब वाला भाग है ये हमें पश्चिम दिशा के अंतर्गत दिखता है, ठीक है। और ये मुख्य तौर पर आप देखते हैं कि सिंधु नदी और उसकी बहुत सारी सहायक नदियों के साथ बना है। जो जो पंजाब का पूरा का पूरा मैदानी इलाका है ना, इसके अंतर्गत आप देखते हैं कि एक मुख्य नदी बहती है, और ये जो मुख्य नदी दोस्तों आप देखते हैं कि इस मुख्य नदी की वजह से ही समस्त पंजाबी क्षेत्र जो है दोस्तों, पंजाब का मैदानी क्षेत्र हमें बसा हुआ दिखता है, ठीक है। तो इसके अंतर्गत आप लोग देखते हैं कि एक तो हमारी मेन रिवर हमें दिखती है जिसका नाम क्या है दोस्तों, जिसका नाम है सिंधु नदी। और सिंधु नदी के साथ हम लोग और नदियां भी देखते हैं, जैसे झेलम हुई, उसी के साथ आप लोग देखते हैं कि दोस्तों हमारी रावी नदी हुई, है ना, उसी के साथ आप देखते हैं कि हमारी सतलुज नदी हुई। तो अलग अलग नदियां हमें दिख जाती हैं। तो झेलम, चिनाब, रावी, ब्यास और सतलुज, इन पांच सहायक नदियां। तो एक मेन नदी इसके अंतर्गत बह रही है जिसका नाम है सिंधु नदी, और सिंधु नदी के साथ आप लोग देखते हैं कि इसकी पांच और नदियां आती हैं, और इन्हीं पांच नदियों की मदद से हम देखते हैं कि हमारा जो पंजाब का मैदानी क्षेत्र है वो बनता है। वर्तमान समय में पंजाब का जो अधिकतर मैदानी क्षेत्र है वो पाकिस्तान के अंतर्गत है। जो पंजाब का अधिकतर क्षेत्र है, जो मैदानी वाले भाग है, ये आप देखते हैं कि दोस्तों ये कहाँ पर है, ये अधिकतर इसका भाग पाकिस्तान के अंतर्गत मौजूद है। अब यहाँ पर एक शब्द आपके सामने रखा गया है जिसे कहा जा रहा है दो आब। आपके पेपर के अंतर्गत भी इस शब्द को पूछा जाता है कि दो आब का मतलब क्या होता है, ठीक है। देखिए दो आब का मतलब क्या है दोस्तों, अगर आप लोग ध्यान से देखें तो अगर आपको ये पिक्चर दिख रही होगी तो इसके अंतर्गत हम लोग अच्छे तरीके से देख पाएंगे। देखिए दोआब का मतलब क्या है कि जैसे एक ये नदी बह रही है, है ना, आप देखते हैं कि एक ये रही हमारी झेलम नदी, ठीक है, और उसके बाद में आप लोग क्या देखते हैं दोस्तों, ये रही एक चिनाब नदी, ठीक है, ये दो नदियां बह रही हैं। इन दो नदियों के बीच में अगर आप लोग ध्यान से देखें दोस्तों कि ये वाला जो भाग है, ये वाला जो भाग अगर आप देखें, इन दो नदियों के बीच में ये जो हिस्सा है, है ना, दो नदियों के बीच में ये जो आपको भूभाग दिख रहा है, इस भूभाग को हम लोग क्या कहेंगे दोस्तों, भू दोआब कहते हैं। तो दो नदियों के बीच में जो जमीनी क्षेत्र होता है उसी को हम लोग दोआब कहते हैं। और पंजाब का जो हमारा मैदानी क्षेत्र है, यहाँ पर हमें बहुत सारे दोआब दिखते हैं। दो आब का मतलब हुआ कि नदी बह रही है, नदी के बीच में जो समुद्र का, दो नदियां बह रही हैं, इनके बीच में जो जमीन है उसको हम लोग दोआब कहते हैं। जैसे अगर आप लोग देखें कि ये एक आपकी सिंधु नदी बह रही है और यहाँ पर आप देखते हैं कि ये आपकी, आप देख पा रहे हैं कि नदी बह रही है, तो इनके बीच में ये वाला जो भाग होगा इसको हम लोग दोआब के नाम से पुकारते हैं, ठीक है। तो दो नदियों के बीच की जो भूमि होती है उसी को हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों, दोआब कहते हैं। तो हमने मुख्य तौर पर आप सभी के साथ जो भारत का उत्तरी मैदान का सबसे पहला वाला भाग है जिसे हम लोग पंजाब का मैदानी भाग कहते हैं, उसके बारे में डिस्कशन किया। ये अलग अलग नदियों से मिलकर बना हुआ है, जिसमें सिंधु नदी और पांच जो सहायक नदियां हैं इसकी, कौन कौन सी, झेलम, चेनाब, रावी, सतलुज और बयास। इसके अंतर्गत हम देखते हैं कि इन्हीं नदियों की वजह से यहाँ का जो पूरा का पूरा क्षेत्र है वो निर्मित हुआ है। हमने ये देखा कि इन नदियों के बीच में हमें दोआब दिखता है, यानी कि दो नदियों के बीच की भूमि, और ये हमने सबसे पहले डिस्कस किया हमारे उत्तर के पंजाब के मैदान के बारे में आप सभी के साथ। ठीक हुआ, ये हमने आपके साथ हमारे पंजाब के मैदानी क्षेत्र के बारे में डिस्कशन किया है। बढ़ते हैं आगे। अब अगला यहां पर हम लोग डिस्कशन करेंगे गंगा के मैदानी क्षेत्र के बारे में। किसके बारे में बात कर रहे हैं दोस्तों? हमने ये जो पंजाब वाला भाग था जिसका अधिकतर हिस्सा पाकिस्तान में था वो देख लिया। अब यहां से हम लोग आपके साथ गंगा के जो हमारा मैदानी भाग है, ये जो हमारा पूरा का पूरा क्षेत्र है, इसको हम लोग डिस्कस करेंगे। तो गंगा का ये जो हमारा मैदानी भाग है ये मुख्य तौर पर गंगा नदी के साथ बना है, है ना। और उसी के साथ साथ आप देखते हैं कि कुछ और नदियां जैसे घरघर और तिस्ता, इन नदियों के बीच में आप लोग देखते हैं कि एक नदी आपको दिख रही है, क्या है दोस्तों, एक नदी यहाँ से बहती हुई हमें दिखती है जिसे हम लोग घरघर कहते हैं, और एक नदी यहाँ से हमें बहती हुई दिख रही है जिसे हम लोग तिस्ता कहते हैं। इन्हीं नदियों के बीच में मुख्य तौर पर आप देखते हैं कि हमारे गंगा का मैदानी क्षेत्र बसा हुआ है। और आज के समय में हमारा जो प्यारा भारत है उसमें हमारा हरियाणा हुआ, बिहार हुआ, उत्तर प्रदेश हुआ, दिल्ली हुआ, ये सभी इलाके हमें गंगा के मैदानी क्षेत्र के अंतर्गत दिखते हैं। अच्छा, झारखंड के भी कुछ हिस्से आप क्या देखते हैं कि इसी क्षेत्र के अंतर्गत हमें वर्तमान समय में आते हुए दिख रहे हैं। तो गंगा नदी जहां जहां से बही, गंगा नदी के बहने के साथ आप देखते हैं कि जो मैदानी क्षेत्र बना उसे गंगा का मैदानी क्षेत्र कहा। गंगा के मैदानी क्षेत्र में आप देखते हैं कि गंगा की कुछ सहायक नदियां भी हैं जैसे घरघर, तीस्ता, यमुना नदी, इनके सहयोग से भी ये पूरा का पूरा क्षेत्र बना है। आज के समय में हमारा बिहार, यूपी, हरियाणा, दिल्ली, ये सभी क्षेत्र गंगा के मैदानी क्षेत्र के अंतर्गत आपको आए हुए दिखते हैं। बढ़ते हैं आगे। अब भारत का जो हमारा तीसरा आप देखते हैं कि दोस्तों मैदानी भाग है जिसे हम लोग ब्रह्मपुत्र के नाम से पुकारते हैं। ये जो हमारा तीसरा भाग है इसे हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों, इसको हम लोग ब्रह्मपुत्र के मैदान से पुकारते हैं। ब्रह्मपुत्र जो है दोस्तों ये ब्रह्मपुत्र नदी से बना है। तो जो आ, हमारा आ, मैदान ब्रह्मपुत्र नदी के सहायता से बना है, जो हमारा मैदान ब्रह्मपुत्र नदी यहीं से बहती है असम के पास, तो जो हमारा मैदान ब्रह्मपुत्र नदी के समर्थन से मिला है ये पूर्व दिशा में हमें पड़ता है और इसका अधिकतर हिस्सा हमें असम में पड़ता हुआ दिखता है। तो भारत के अंतर्गत मौजूद आप देखते हैं दोस्तों ये पूर्व दिशा है, तो पूर्व दिशा में हमें दिखता है हमारा कौन सा, हमारा ब्रह्मपुत्र का मैदान। ये ब्रह्मपुत्र का मैदान दोस्तों आपको कहां पर दिखता है, ये ब्रह्मपुत्र नदी के पास आपको दिखता है। और ये था हमारा पंजाब का मैदान और ये था हमारा गंगा नदी का मैदान।
चलिए आगे बढ़ते हुए यहाँ तक तो हमने भारत के अंतर्गत मौजूद जो हमारे ये मुख्य तौर पर आप देखते हैं कि भारत के मैदानी भाग रहे थे, उत्तर के जो हमारे मैदानी भाग रहे थे उनके बारे में डिस्कशन किया। हमने पंजाब का मैदान, गंगा का मैदान और ब्रह्मपुत्र के मैदान के बारे में पढ़ा। लेके चलते हैं आपको आगे और यहाँ से हम लोग डिस्कशन करेंगे किसके बारे में दोस्तों। यहाँ से हम लोग पढ़ेंगे कि आकृति के आधार पर, आकृति का मतलब क्या हुआ कि मुख्य तौर पर जो हमारे मैदान है ना, इनकी शेप है ना, इनका जो डिजाइन है या फिर जो इनका शेप है वो अलग अलग तरीके से है। हमारा मैदानी भाग तीन भागों में बटा हुआ है, जिन्हें गंगा, यमुना, गंगा, ब्रह्मपुत्र और सिंध, पंजाब के मैदान के तौर पर हमने देखा। लेकिन ये जो हमारा मैदानी भाग है ना, इसके अंदर हमें अलग अलग आकृतियां दिखती हैं। मैदानी भाग कहीं पर उपजाऊ है, कहीं पर कम उपजाऊ है। इनको आकृति के आधार पर हमने क्या किया है, तीन, आप देखते हैं कि इनको हम लोग चार कैटेगरी के अंदर बांटते हैं। इसको कहा जाता है भाबर, एक को कहा जाता है तराई, एक को कहा जाता है भांगर और एक को कहा जाता है खादर। चलिए एक एक कर कर समझने की कोशिश करते हैं कि भाबर, तराई, भांगर और खादर है क्या और ये किस तरीके से कार्य करते हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम लोग मुख्य तौर पर यह देख लेते हैं कि हमने आकृतियों के आधार पर अपने पास मैदानी भागों को तीन क्षेत्रों में बटा हुआ देखा, भाबर, तराई, भांगर और खादर। ठीक है, चलिए सबसे पहले यहां पर हम लोग डिस्कशन करेंगे किसके बारे में दोस्तों। हम लोग यहां पर सबसे पहले आप सभी के समक्ष डिस्कस करेंगे किसके बारे में। सबसे पहले हम लोग यहां पर आप सभी के साथ डिस्कशन करेंगे भाबर के बारे में। किसके बारे में? सबसे पहले हम लोग भाबर के बारे में ही यहां पर पढ़ने की कोशिश करते हैं। चलिए, तो अगर आप लोग देखें दोस्तों, जैसा हमने आपको बताया कि जो हमारा हिमालय है, हिमालय का मैदान जहां पर, हिमालय जहां पर खत्म होता है, अगर आप लोग ध्यान से देखें तो ये हमारे हिमालय पर्वत हैं, है ना। ये पूरे के पूरे हमारे हिमालय पर्वत आपको दिख रहे हैं। हमारे हिमालय के पर्वत जहां पर खत्म होते हैं उसी के बाद हमारा मैदानी क्षेत्र शुरू होता है। पंजाब का मैदानी क्षेत्र हुआ, गंगा का मैदानी क्षेत्र हुआ या फिर ब्रह्मपुत्र का। तो जहां पर हमारे हिमालय खत्म होते हैं और हिमालय के खत्म हो जाने के बाद जो सबसे पहला मैदान का भाग शुरू होता है उसी को क्या कहा जाता है दोस्तों, उसी को भाबर बोला जाता है। क्या बोला जाता है? आकृति के आधार पर, है ना, जो अलग अलग यहाँ पर आकृतियां आपको दिखती हैं, अलग अलग प्रकार की मिट्टी जमीन दिखती है, उसके आधार पर हमने इसे भाबर के नाम से पुकारा है। तो पर्वतों से निकलने के बाद आप देखते हैं कि जो हमारी नदियां होती हैं वो क्या करती हैं दोस्तों, आप लोग देखते हैं कि पहाड़ों से जो नदियां होती हैं वो मुख्य तौर पर फिर भाबर में पहुंचती हैं। नदियां जो हैं बहती हुई हिमालय से इस भाबर नामक इलाके में पहुंचती हैं। और भाबर जो है ना दोस्तों बहुत पतला है, भाबर का जो क्षेत्र है वो बहुत संकुचित है, बहुत नैरो है। और आप देखते हैं कि ये मुख्य तौर पर इतना कमजोर है कि यहाँ पर इसकी चौड़ाई मात्र 8 से 16 किलोमीटर के आसपास है। तो हिमालय पर्वत अगर आप लोग देखते हैं कि अगर हम लोग अपने हिमालय पर्वत को देखें कि ये हमारा हिमालय पर्वत है और हिमालय पर्वत के बाद ये जो हमारा सबसे पहला मैदानी भाग शुरू होता है, इसी को हम लोग भाबर कह रहे हैं। भाबर के अंतर्गत आप देखते हैं कि जो इसकी चौड़ाई है ना वो बहुत कम है, आठ से सोलह किलोमीटर के आसपास है और ये शिवालिक के एकदम बराबर में, शिवालिक यहीं पर है, शिवालिक के एकदम बराबर में हमारा भाबर हमें दिखता है। और यहाँ पर आप देखते हैं कि इतना पतला है कि यहाँ पर हमारी अधिकतर जो सरिताएं हैं वो विलुप्त हो जाती हैं। पानी बहुत कम मात्रा में आप देखते हैं कि यहाँ से आगे बढ़ता है और ऐसा लगता है कि सारी नदियां शायद यहाँ खत्म हो रही हैं। खत्म नहीं होती हैं, बट ऐसा प्रतीत होता है कि नदियां यहाँ पर खत्म हो रही हैं भाबर में। नदियां तो समुद्र में जाएंगी, लेकिन ये इतना पतला क्षेत्र है कि यहाँ से बहुत कम मात्रा में पानी आगे बढ़ता है। तो हिमालय के बाद हमने अपना उत्तर के मैदान का या फिर मैदानी भाग का सबसे पहला रूप देखा जिसे हमने भाबर कहा। ये शिवालिक के एकदम बराबर में है, इसकी चौड़ाई बहुत कम है, आठ से सोलह किलोमीटर के आसपास। और आप देखते हैं कि यहाँ पर ऐसा प्रतीत होता है कि सारी नदियां या फिर सरिताएं विलुप्त हो रही हैं। बढ़ते हैं आगे। तो अब तक हमने देख लिया कि हिमालय के बाद, है ना दोस्तों, अभी अभी हमने आपके साथ देखा था कि जो हमारा हिमालय पर्वत है, हिमालय के बाद आप लोगों ने मुख्य तौर पर देखा कि हमारे पास भाबर हमें दिख रहा था। अब भाबर के बाद यहाँ पर हमने देखा कि जहां पर भाबर खत्म हुआ उसके बाद यहाँ पर हमें क्या दिखता है दोस्तों, यहाँ पर हमें दिखती है तराई। क्या कहा जाता है, यहाँ पर हमें दिखती है तराई। तो भाबर के एकदम दक्षिण में, दक्षिण का मतलब नीचे की तरफ, तो भाबर के एकदम दक्षिण में हमें हमारी तराई नामक क्षेत्र दिखता है। मैदानी भाग के इस हिस्से को हम लोग तराई कहते हैं। और यहां से आप देखते हैं कि यहां से ना सरिताएं फिर से, यानी कि पानी तेजी से यहां से आगे बढ़ता हुआ आपको दिखता है। भाबर जो है वो संकुचित है, उसकी चौड़ाई कम है, लेकिन तराई की जो चौड़ाई है वो बहुत ज़्यादा है। और इसी वजह से तराई के अंतर्गत आप देखते हैं कि जो पानी होता है, जो नदियां होती हैं, वो तेज़ी से आगे बढ़ती हैं। और तराई में आप देखते हैं कि ये मुख्य तौर पर एक नम और दलदली क्षेत्र हमें दिखता है। ये जो हमारा तराई क्षेत्र है दोस्तों, आप देखते हैं कि ये मुख्य तौर पर एक नम और दलदली क्षेत्र है। यहाँ पर बहुत ज़्यादा मात्रा में आप देखते हैं कि पानी की उपस्थिति होती है, एक चौड़ा क्षेत्र है और इसीलिए आप देखते हैं कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा मात्रा में पानी हमें आगे बढ़ता हुआ दिखता है। तो हिमालय के बारे में देखा, हिमालय के बाद भाबर को देखा और भाबर के बाद फिर हमने तराई के बारे में डिस्कशन किया। अब बढ़ते हैं आगे। अब हमारे जो उत्तर के मैदान है इसके अंतर्गत आकृति के आधार पर जो हमारा तीसरा रूप है, जिसे हम लोग क्या कह रहे हैं दोस्तों, जिसे हम लोग बांगर कह रहे हैं, इसके बारे में डिस्कशन करते हैं। तो हमने देखा कि हिमालय पर्वत थे, हिमालय पर्वतों के बाद हमने देखा कि हमारे पास भाबर था, है ना। उसके बाद हमने भाबर के बाद तराई के बारे में डिस्कशन किया कि हमें तराई दिखता है और तराई से नदियां और तेजी के साथ आगे बढ़ती हैं, तराई ये रहा। और तराई के बाद आप देखते हैं कि दोस्तों हम यहाँ पर देखते हैं कि हमें भांगर दिखता है, है ना। तो तराई में क्या होता है दोस्तों, आप सभी को पता है कि तराई के अंतर्गत हमारी जो नदियां हैं वो तेजी से आगे बढ़ना शुरू कर देती हैं। ये नदियां हमारी तेजी से आगे बढ़ रही हैं। अब होता क्या है कि नदी के किनारे पर आप मिट्टी को देखते हैं, है ना।
हिमालय से नदियां शुरू हुई, भाबर के अंदर नदियां बहुत संकुचित हो गई, बहुत कम मात्रा में आगे बढ़ी। तराई में उनको बहुत अच्छी मात्रा मिली आगे बढ़ने की, तो वो तेजी से आगे बढ़ी। उसके बाद नदियां जब आगे बढ़ी तो नदी के किनारे पर हमें क्या दिखता है, नदी के किनारे पर हमें मिट्टी दिखती है। और नदी के किनारे पर अगर आप देखें कि कुछ मिट्टी होती है जो बहुत दूर होती है, है ना। नदी बह रही है, अगर आप लोग देखें कि ये मान लीजिए कि हमारी नदी बह रही है, तो नदी के एकदम पास जो मिट्टी होती है उसे हम लोग खादर कहते हैं। मिट्टी जो नदी से दूर होती है उसे हम लोग बांगर कहते हैं। ठीक है, ध्यान से समझा आपने? जी हाँ, आपने देखा कि जो हमारी मिट्टी मुख्य तौर पर नदी के पास होती है और जहां पर आप देखते हैं जो हमारी मिट्टी, ध्यान से सुनिएगा, जो हमारी मिट्टी, जो हमारी मिट्टी दोस्तों हमें कहाँ दिखती है, नदी से दूर दिखती है। तो उत्तर के मैदान में जैसे हमने पीछे पॉइंट में देखा था कि हमें सिर्फ जलोढ़ मिट्टी दिखती है, और जलोढ़ मिट्टी के भी हमने दो प्रकार यहाँ पर देख रहे हैं दोस्तों। पहला प्रकार हम लोग जिसे कह रहे हैं उसे कहा जाता है बांगर मिट्टी। बांगर मिट्टी क्या है कि मान लीजिए कि ये अगर आपकी नदी बहती हुई आपको दिख रही है तो इस नदी के बहुत दूर में जो आपको मिट्टी दिखती है उसको आप लोग क्या कहते हैं, बांगर जलोढ़ मिट्टी कहते हैं। और ये जो हमारी बांगर जलोढ़ मिट्टी होती है ना, यहाँ पर पानी नहीं पहुंच पाता है, इसी वजह से ये कम उपजाऊ होती है और इसके अंदर हमें चूना दिखता है, और इसको पुरानी जलोढ़ मिट्टी भी कहा जाता है, है ना। ये क्या कहलाती है दोस्तों, इसे पुरानी जलोढ़ मिट्टी के नाम से भी पुकारा जाता है। तो बा, बाभर और तराई के बाद हमें दिखता है भांगर। भांगर जो है दोस्तों वो हमें नदी के किनारे पर जो मिट्टी होती है उसको हम लोग बांगर मिट्टी कहते हैं। ये कम उपजाऊ होती है क्योंकि ये नदी से दूर होती है, इसीलिए इसमें कम पानी पहुंच पाता है और इसमें चूने की भी आप उपस्थिति होते हुए देखते हैं। आगे बढ़ते हुए अब हम लोग आपके सामने कुछ और चीज़ों को डिस्कस करेंगे। वो क्या है कि अभी तक हमने हिमालय को देखा दोस्तों, ये हमारे हिमालय पर्वत रहे। हिमालय के बाद हमने यहाँ पर भाबर को देखा जहाँ से बहुत कम मात्रा में नदी आगे बढ़ी। फिर हमने तराई को देखा जो तेज़ी से नदी को आगे बढ़ाती है। फिर हमने देखा कि जब नदी आगे बढ़ी तो नदी के किनारे पर हमें मिट्टियां दिखी। एक मिट्टी जो बहुत दूर थी उसे हमने बांगर मिट्टी के नाम से पुकारा जो कम उपजाऊ थी, और दूसरी जो मिट्टी एकदम नदी के किनारे पे थी। ये मिट्टी, ये हमारी नदी है, नदी के किनारे के पास एकदम जो हमें मिट्टी दिखती है, है ना, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, जो हमें नदी के पास मिट्टी दिखती है उसे हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों, उसे हम लोग खादर मिट्टी के नाम से पुकारते हैं। क्या कहा जाता है इसे, हम लोग खादर मिट्टी या फिर खादर जलोढ़ मिट्टी कहते हैं। और ये नई होती है, ये एक नई प्रकार की मिट्टी होती है, इसमें कंकर बिल्कुल नहीं होते हैं, इसमें अच्छी मात्रा में पानी पहुंचता रहता है, इसीलिए ये अधिक उपजाऊ होती है और इसमें आप देखते हैं कि खेती अच्छी मात्रा में होती है। हाँ, बांगर के अंतर्गत भी आप देखते हैं कि खेती की जा सकती है, बांगर मिट्टी में भी खेती होती है, लेकिन बांगर मिट्टी में खेती करने के लिए आपको बहुत ज़्यादा सिंचाई की यानी कि पानी डालने की ज़रूरत पड़ती है। तो यहाँ तक तो हमने दोस्तों आप सभी के साथ जो हमारे ये उत्तर के मैदान रहे थे इसके क्या-क्या प्रकार रहे हैं उनको डिस्कस किया। हमारे उत्तर के मैदानों में हमने गंगा का मैदान देखा, उसी के साथ साथ हमने हमारे पंजाब का मैदान देखा, ब्रह्मपुत्र का मैदान देखा, और आकृतियों के हिसाब से हमारे जो मैदान रहे हैं उनकी क्या पूरी की पूरी भूमिका रही है उसे हमने यहाँ पर आपके सामने रखा। बढ़ते हैं आगे।
और यहां से हम लोग आप सभी के सामने प्रायद्वीपीय पठार के बारे में डिस्कशन करेंगे, ठीक है। अब यहां पर आप सभी के सामने एक सवाल जरूर आ जाएगा, उसका क्लियर होना आप सभी के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है कि प्रायद्वीपीय पठार क्या होते हैं। इसको एक एक कर कर हम लोग आप सभी के साथ क्या करते हैं दोस्तों, डिस्कस करते हैं। देखिए दो शब्द हैं, एक को कहा जाता है प्रायद्वीप, ठीक है, प्रायद्वीप, और दूसरे को कहा जाता है द्वीप, है ना, आपने जरूर सुना होगा, आइलैंड जिसे हम लोग कहते हैं। देखिए द्वीप का मतलब होता है कोई ऐसा जमीन, कोई ऐसा जमीन का टुकड़ा जो चारों तरफ से पानी से घिरा हो, ठीक है, कोई ऐसा जमीन का भाग जो चारों तरफ से पानी से घिरा है, है ना। तो समुद्र में जो एकदम जमीन होती है जहां से चारों तरफ पानी होगा उसे हम लोग द्वीप या फिर आइलैंड कहते हैं। वहीं प्रायद्वीप का मतलब होता है जमीन का ऐसा टुकड़ा जो तीन तरफ से पानी से घिरा होता है। तो अगर आप लोग हमारे दक्षिण भारत को देखते हैं, ये जो आपका पूरा का पूरा क्षेत्र आप देख रहे हैं, एक तरफ हमारा अरब सागर, यहां पर आप देखते हैं हिंद महासागर, और इधर दिखती है बंगाल की खाड़ी। तो जो तीन तरफ से पानी से घिरा होता है उसे प्रायद्वीप कहा जाता है, जो चारों तरफ से पानी से घिरा होता है उसे हम लोग द्वीप कहते हैं। क्लियर हुआ है ना? तो आपका कंफ्यूजन इसके अंतर्गत बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए कि द्वीप और प्रायद्वीप में क्या अंतर होता है। द्वीपों के बारे में हम आगे पढ़ेंगे, यहां पर हम लोग प्रायद्वीप के बारे में पढ़ रहे हैं। प्रायद्वीप का मतलब है कि ऐसा जमीन का टुकड़ा जो तीन तरफ से पानी से घिरा होता है। तो भारत में ये जो हमारा अब नीचे हमने हिमालय के पर्वत के बारे में पढ़ा, उसके बाद हमने अपने उत्तर के मैदानों के बारे में पढ़ा, अब हम लोग ये जो हमारा प्रायद्वीप है इसमें हमें क्या क्या दिखेगा भाई, उसको हम लोग यहां पर पढ़ेंगे, ठीक है जी हाँ। चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। और ये जो हमारा आप देख पा रहे हैं कि हमारा जो प्रायद्वीपीय पठार है इसको हम लोग डिस्कस करेंगे। और यहां पर एक शब्द प्रयोग में लाया जा रहा है जिसे हम लोग कह रहे हैं पठार, है ना। पठार को भी आप लोगों को पता होना चाहिए दोस्तों, अपनी पिछली क्लास के अंतर्गत मैंने आपको इसके बारे में बताया था। दो शब्द यहां पर हैं, एक कहा जाता है पर्वत और दूसरा शब्द कहा जा रहा है पठार। पर्वत का मतलब क्या होता है दोस्तों, ऐसा पहाड़ जिसकी आप चोटी देखते हैं, जिसका आप टॉप देखते हैं, है ना। जैसे आप एवरेस्ट को देखें, उसकी चोटी आपको दिखती है, है ना, त्रिकोण शंकु टाइप में आप देखते हैं। वही ऐसा पट, ऐसा ऐसा आपका पहाड़ जो ऊपर से समतल होता है, है ना, ऊपर से एकदम सपाट होता है। पहाड़ जो ऊपर से सपाट होता है उसे पठार कहा जाता है। पहाड़ जो ऊपर से चोटी रूपी होता है उसे पर्वत कहा जाता है, है ना। एवरेस्ट जो है एक माउंटेन है, एक पहाड़ है, क्योंकि उसकी चोटी है। और पठार जो होते हैं वो पहाड़ रूपी होते हैं, मगर वो ऊपर से सपाट होते हैं, ठीक है। तो हमारे जितने भी प्रायद्वीप हैं, अगर आप लोग हमारे ये जितने भी प्रायद्वीप देखते हैं दोस्तों, इस पूरे प्रायद्वीप के एरिया में हमें पठार ही पठार मिलेंगे, यानी कि जो ऊपर से समतल है, ऊपर से सपाट है, ठीक है। चलिए एक एक कर कर अब हम लोग एक एक कर कर इसकी कहानी को आप सभी के समक्ष रखना शुरू करते हैं।
आप सभी को पता है कि जो गोंडवाना क्षेत्र से अलग हुआ था हमारा प्यारा भारत, याद होगा दोस्तों, अगर जब मैंने आपको बताया था कि आज से लगभग हजारों साल पहले अगर हम लोग दुनिया को देखते हैं तो दुनिया के अंतर्गत सिर्फ दो ही भाग दिखते थे, एक तो लॉरेशिया कर कर क्षेत्र था और दूसरा था गोंडवाना। और गोंडवाना क्षेत्र के अंदर हमारा भारत था। और हमने देखा था कि भारत की जो प्लेट थी वो अलग होती है और फिर भारत की प्लेट धीरे धीरे जो वर्तमान में भारत जिस जगह पर है वहां पर वो पहुंचता है, है ना। तो अगर आपको याद होगा दोस्तों कि उस गोंडवाना क्षेत्र के अंतर्गत हमने मुख्य तौर पर एक त्रिभुजाकार क्षेत्र देखा था, है ना। गोंडवाना क्षेत्र में जब मैंने आपसे कहा था कि दोस्तों ये देखो ये हमारा प्यारा भारत है, तो उसको हमने कैसे पहचाना था? हमने उसको ऐसे पहचाना था क्योंकि वो त्रिभुजाकार था। जैसे अगर आप लोग भारत में ये जो अगर आप क्षेत्र देखें, ये त्रिभुजाकार है कि नहीं है? जी हाँ, है ना। तो इसी के आधार पर हमने क्या किया था, भारत को पहचाना था। तो ये जो त्रिभुजा का आकार है दोस्तों, ये मुख्य तौर पर हमारा गोंडवाना वाला क्षेत्र ही है, है ना। ये जो त्रिभुजाकार आकार है जिसको आप देखते हैं कि मुख्य तौर पर जो आपको कहां से दिखता है, जो आपको कन्याकुमारी से शुरू होता हुआ दिखता है। तो जहां पर हमारे उत्तर के मैदान खत्म हुए, जहां पर हमारे उत्तर के मैदान खत्म होते हैं, ये हमारे उत्तर के मैदान जहां पर खत्म होते हैं, उत्तर के मैदान के बाद से लेकर ये हमारे पूरे के पूरे उत्तर के मैदान थे, उत्तर के मैदान के बाद जो भी ये पूरा का पूरा क्षेत्र है, ये सारा का सारा क्षेत्र हमारा प्रायद्वीपीय पठार कहलाता है, या फिर आप देखते हैं कि त्रिभुजाकार क्षेत्र कहलाता है। ये बहुत ही पुरानी शैलों से बना है। पुरानी शैलों का मतलब कि इसके अंतर्गत बहुत सारे पुराने पुराने पत्थरों से ये बना हुआ है। और अगर आप लोग हमारे प्रायद्वीप को देखें, अगर आप लोग भारत के निचले भाग को देखें, ये हमारी उत्तर दिशा होती है दोस्तों, ठीक है। ये जो है ऊपर वाली दिशा, ये हमारी उत्तर दिशा होती है। इसे हम लोग कहते हैं पूर्व दिशा, इसे कहा जाता है ईस्ट, इसे कहा जाता है नॉर्थ, इसे कहा जाता है साउथ या फिर दक्षिण दिशा दोस्तों। और इसे हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों, इसे हम लोग कहते हैं पश्चिम दिशा, ठीक है। अगर आप लोग ध्यान से देखें तो जो भारत का, अगर आप लोग देखते हैं दोस्तों कि जो हमारा प्रायद्वीप है, ये रहा हमारा प्रायद्वीप, तीन तरफ से पानी वाला भाग। अगर आप लोग ध्यान से देखते हैं तो ऊपर से ये चौड़ा है, है ना, ऊपर से ये चौड़ा है, और जैसे जैसे आप नीचे आएंगे तो जो इसकी चौड़ाई है ना वो कम हो जाती है, है ना। आपको दिख रहा है कि नहीं दिख रहा? भारत का जो सदन भाग है, जो दक्षिण वाला भाग है, उत्तर के मैदानों के बाद जो हमारी जमीन है, वो आप देखते हैं कि ऊपर से चौड़ी है, और जैसे जैसे आप नीचे आते चले जाते हैं, ऊपर के भाग में ये चौड़ी है, नीचे आकर ये छिछली हो जाती है, या फिर आप देखते हैं कि इसकी चौड़ाई कम हो जाती है, है ना। तो यही हमारा क्या कहलाता है दोस्तों, यही हमारा प्रायद्वीपीय पठार कहलाता है। अब एक एक कर कर ये जो हमारा प्रायद्वीपीय पठार रहा है, इसके संदर्भ में हम लोग क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पर ये भी देखते हैं कि ये जो हमारा पूरा का पूरा प्रायद्वीपीय पठार है ना, इसको भी हमने दो भागों के अंतर्गत बांटता बांटा है, ठीक है। हमारा प्रायद्वीपीय पठार क्या है दोस्तों, ये जो पूरा का पूरा हमारा भाग है जो तीन तरफ से पानी से घिरा हुआ है, ये पूरा का पूरा जो हिस्सा है ये हमारा प्रायद्वीप है। और प्रायद्वीपीय पठार के अंतर्गत हमने देखा कि ये ऊपर से चौड़ा है और जैसे जैसे हम नीचे जाते हैं तो इसकी चौड़ाई कम हो जाती है।
हमने फिर ये देखा कि हमारा जो प्रायद्वीपीय पठार है इसको हमने क्या किया है, इसके भी दो भाग हमने बढ़ते हुए देखे हैं। सबसे पहला जो भाग कहलाता है दोस्तों उसे कहा जाता है मध्य उच्च भूमि और दूसरा कहलाता है दक्कन का पठार। ठीक है, तो पहला जो हमारा भाग है इसे हम लोग कहते हैं दक्कन का पठार, ये पूरा का पूरा क्षेत्र कहलाता है दक्कन का पठार। और दूसरा हमारा क्या कहलाता है दोस्तों, दूसरा कहलाता है मध्य उच्च भूमि। क्या है ये, इसको एक एक कर कर हम लोग डिस्कस करेंगे। ठीक है, चलिए, तो भारत के अंतर्गत जो हमारे प्रायद्वीपीय पठार रहे हैं इनकी एक एक कर कर हम लोग सारी विशेषताओं को समझते हैं। ठीक, चलिए, सबसे पहले प्रायद्वीपीय पठार क्या थे वो देखा, प्रायद्वीप का मतलब क्या होता है वो देखा, पठार का मतलब क्या होता है वो देखा। पठार भारत के अंदर या फिर जो हमारे प्रायद्वीप का भाग है ऊपर से चौड़ा है, जैसे जैसे नीचे जाते हैं तो ये संकरा हो जाता है। उसके बाद हमने देखा कि हमारे प्रायद्वीपीय पठार को दो भागों में बांटा है। सबसे पहला भाग है मध्य उच्च भूमि, उसी को हम लोग यहाँ पर डिस्कस करते हैं। ठीक है, अब ये मध्य उच्च भूमि भैया है किधर, इसको हम लोग यहाँ पर आपको समझाने की कोशिश करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो एक एक कर कर आपको बहुत सरलतम तरीके से यहाँ पर बताएंगे। तो अगर आप लोग देखते हैं कि जो हमारी नर्मदा नदी है, है ना, और नर्मदा नदी आपको कहाँ दिखती है दोस्तों, ये जो हमारा गुजरात वाला भाग है ना, यहाँ पर आपको इस क्षेत्र में हमारी नर्मदा नदी बहती हुई दिखती है। ठीक है, तो आप देखते हैं कि नर्मदा नदी के उत्तर में आप देखते हैं कि हमें मालवा का पठार दिखता है। यहाँ पर नर्मदा नदी बह रही है और नर्मदा नदी के उत्तर में, नॉर्थ में, यानी कि ऊपर की तरफ हमें ये मालवा का पठार दिखता है। और इसी के इसी इसी के पास हमें क्या दिखता है दोस्तों, इसी के पास हमें मुख्य तौर पर दिखता है बुंदेलखंड का पठार। ठीक है, हम यहाँ पर प्रायद्वीपीय पठार के सबसे पहले भाग को देख रहे हैं। इसको क्या कहा जाता है दोस्तों, इसको कहते हैं मध्य उच्च भूमि। और मध्य उच्च भूमि सबसे पहला जो इसका रूप है वो मालवा का पठार कहलाता है। फिर उसके बाद हमें इसके अंतर्गत ही बुंदेलखंड का पठार दिखता है। ठीक है, तो इसको एक एक कर कर हम लोग देखते हैं। तो मुख्य तौर पर आप देखते हैं कि ये जो क्षेत्र है ये मालवा के अधिकतर भागों में हमें बटा हुआ दिखता है और इस क्षेत्र की नदियां आपको दक्षिण से पश्चिम की और दक्षिण पश्चिम से पूर्व की ओर बहती हुई दिखती हैं, जिसके अंतर्गत आपको ढाल भी दिख जाती है। तो जो मालवा के अंतर्गत आप नदियां देखते हैं, या आप क्या देखते हैं दोस्तों कि ये पश्चिम से, मालवा के अंतर्गत जो नदियां हैं ये दक्षिण से पूर्व की ओर, है ना, आप देखते हैं कि ये पश्चिम दिशा है, जी हाँ ये पश्चिम दिशा है, और मालवा के अंतर्गत के आसपास की जो जितनी नदियां हैं ये हमें पश्चिम से पूर्व दिशा की ओर, यहाँ पर ये पूर्व है तो पूर्व की ओर जाती हुई इस तरीके से दिख जाती हैं। ठीक है, आप देखते हैं कि जो हमारा ये मध्य उच्च भूमि के पठार हैं, मध्य उच्च भूमि का ये पूरा का पूरा जो पठार है, आप देख रहे हैं कि मध्य उच्च भूमि का ये जो पूरा का पूरा पठार है, आप देखते हैं कि दोस्तों ये पश्चिम के अंतर्गत, पश्चिम में तो ये थोड़ा चौड़ा हमें दिखता है, लेकिन जब आप लोग इसे देखते हैं किस तरफ, बुंदेलखंड की तरफ या फिर बघेरी की तरफ, तो ये वहां पर पूर्व की तरफ, पूर्व में अगर हम लोग देखते हैं तो ये थोड़ा पतला हो जाता है। ठीक है, तो मुख्य तौर पर अभी तक हमने क्या देखा, हमने प्रायद्वीपीय पठार का सबसे पहला रूप देखा। इसको हमने किस नाम से पुकारा, इसको हमने मध्य उच्च भूमि कहा। मध्य उच्च भूमि मुख्य तौर पर भारत के जो मध्य भाग है, है ना, नर्मदा नदी के आसपास के क्षेत्र में हमें दिखती है। सबसे पहला इसमें हमें मालवा का पठार दिखता है। ये शुरुआत में चौड़ा है, यहीं से आप देखते हैं कि नदियां शुरू होकर पूर्व दिशा की ओर गिरती हैं।
उसी के अंतर्गत हमने बुंदेलखंडी पठार को देखा और छोटा नागपुर के पठार को देखा। और ये जो हमारे पठार हैं दोस्तों, आप देखते हैं कि ये मुख्य तौर पर मौजूद हैं, है ना। तो शुरुआत में पश्चिम दिशा की तरफ मालवा का पठार हमें दिख रहा है, ठीक है, और पूर्व दिशा की तरफ हमें कौन सा पठार दिखता है दोस्तों? पूर्व दिशा की तरफ छोटा नागपुर का पठार दिख रहा है, ठीक है। तो प्रायद्वीप के पठार का सबसे पहला रूप जो है वो कहलाता है मध्य उच्च भूमि। ये मुख्य तौर पर आपको ये पूरा का पूरा जो हमारा क्षेत्र है ये मध्य उच्च भूमि वाला क्षेत्र रहा है। इसके अंतर्गत हमें मालवा का पठार दिखता है जो पश्चिम दिशा की ओर है। पश्चिम दिशा के पठार मध्य उच्च भूमि के चौड़े हैं, पूर्व दिशा वाले कम हैं। पूर्व दिशा में हमें छोटा नागपुर दिखता है और इन दोनों के मध्य बुंदेलखंड का पठार हमें दिखता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब अगर आप लोग देखें दोस्तों कि ये जो हमारी नर्मदा नदी है, जहां पर हमारी नर्मदा नदी दिखती है, जैसे मैंने आपको बताया ना कि यहाँ पर हमारी नर्मदा नदी है, तो नर्मदा नदी के दक्षिण में ये होता है उत्तर, और दक्षिण का मतलब क्या होता है दोस्तों? दक्षिण का मतलब होता है हमेशा नीचे की तरफ। तो नर्मदा नदी के नीचे की तरफ, ये हमारी नर्मदा नदी यहाँ पर आपको दिख रही है, नर्मदा नदी के जो नीचे का भूभाग है यहीं पर हमें क्या दिखता है, एक और पठार दिखता है। प्रायद्वीपीय पठार का दूसरा भाग, ऊपर वाला भाग कहलाता था मध्य उच्च भूमि, ये पूरा का पूरा, ये तो हमने पढ़ लिया। अब प्रायद्वीपीय पठार का जो दूसरा भाग है इसे हम लोग क्या कह रहे हैं, इसे हम लोग कह रहे हैं दक्कन का पठार। और दक्कन का पठार कहां से दिखता है हमें कि जो हमारी नर्मदा नदी हमें दिख रही है दोस्तों, नर्मदा नदी के दक्षिण में नीचे की तरफ जो हमें पठार दिखता है उसी को हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों, जो त्रिभुजाकार आकार है नर्मदा नदी के नीचे, अगर आप जो त्रिभुजाकार आकार देखते हैं नर्मदा नदी के नीचे, ये जो त्रिभुजाकार आकार है, है ना, ये त्रिभुज बन रहा है नर्मदा नदी के नीचे, नर्मदा नदी के जो त्रिभुजाकार आकार है, ये जो पूरा का पूरा क्षेत्र है इसी को हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों, इसी को हम लोग दक्कन का पठार कहते हैं। और इसके अंतर्गत आप लोग देखते हैं कि यहाँ पर हमें बहुत सारी श्रृंखलाएं दिखती हैं, बहुत सारे पहाड़ दिखते हैं। तो इसमें हमें सतपुड़ा श्रृंखला दिखती है, है ना, दक्कन के पठार में हमें सतपुड़ा की पहाड़ियां दिखती हैं और उसी के साथ साथ उत्तर पश्चिम में हमें अरावली की पहाड़ियां भी दिख जाती हैं। और पूर्वी हिस्से में अगर हम लोग देखते हैं कि जो दक्कन का पूर्वी भाग है, दक्कन का जो यहाँ पर ये पूर्वी भाग हमें दिख जाता है, इस क्षेत्र के अंतर्गत हमें महादेव की पहाड़ियां, कैमूर पहाड़ियां और मेकाले पहाड़ियां भी दिख जाती हैं। प्रायद्वीपीय पठार का जो दूसरा भाग है उसे हम लोगों ने दक्कन के पठार के नाम से जाना। दक्कन का पठार नर्मदा नदी के दक्षिण में हमें दिखता है। ये मुख्य तौर पर जो त्रिभुजाकार रूप है उसके अंतर्गत हमें दिखता है। इसके अंतर्गत अगर आप लोग देखते हैं कि जो इसका उत्तर वाला भाग रहा है, दक्कन के पठार का जो उत्तर का क्षेत्र है, वहां पर हमें सतपुरा की पहाड़ियां दिखती हैं या फिर आप देखते हैं कि हमें अरावली पहाड़ियां दिख जाती हैं। वहीं अगर आप लोग इसके पूर्वी भाग की बात करते हैं दोस्तों, तो यहाँ पर हमें महादेव की पहाड़ियां, कैमूर पहाड़ियां और मेकाले पहाड़ियां दिख जाती हैं। ठीक है, तो उत्तर के मैदानों के बारे में डिस्कशन किया, क्या, क्या थे, कैसे थे, क्या उनकी विशेषताएं थी। उत्तर के मैदानों के बाद प्रायद्वीप क्या होते हैं उनको देखा। प्रायद्वीप के दो भाग हैं, मध्य उच्च भूमि। मध्य उच्च भूमि का मतलब हुआ हमारा पूरा का पूरा ये वाला क्षेत्र, ये जो हमारा क्षेत्र है दोस्तों, ये पूरा का पूरा क्षेत्र है ना, इसे हम लोग मध्य उच्च भूमि कहेंगे। तो एक बार हम लोग इसको बहुत अच्छे तरीके से आप सभी के समक्ष रखते हैं। तो ये जो है दोस्तों पूरा का पूरा भाग, ये कहलाता है हमारा मध्य उच्च भूमि, है ना। ये जो हमारा पूरा का पूरा क्षेत्र रहा है ये कहलाता है हमारा मध्य उच्च भूमि। दिख रहा है आपको? विजिबल नहीं है, इसको दोबारा से दूसरे कलर से दिखाते हैं आपको, ठीक है। एक बार दोबारा से आपको अच्छे कलर से इसको दिखाते हैं ताकि आप लोग इसे समझ लें। ये जो पूरा का पूरा क्षेत्र है दोस्तों, ये कहलाता है हमारा मध्य उच्च भूमि का पठार, है ना, मध्य उच्च भूमि का पठार। इसके अंतर्गत हमें मालवा का पठार दिखा, एकदम पूर्व में छोटा नागपुर दिखा और बीच में बुंदेलखंड का पठार दिखा। ये नर्मदा नदी के एकदम आपको उत्तर की तरफ दिखता है और नर्मदा नदी के दक्षिण में नीचे की तरफ ये जो पठारी क्षेत्र है इसे हम लोग कहते हैं दक्कन का पठार। और दक्कन के पठार में भी आप लोग देखते हैं कि इसके पठार में हमें अलग अलग पहाड़ियां दिखती हैं। इसके उत्तर पूर्व में हमें दिखती है सतपुड़ा की पहाड़ियां और अरावली की पहाड़ियां, और इसके पूर्वी भाग में इधर पूर्व दिशा होती है, ये यहाँ पर महादेव और मेकाले की पहाड़ियां हमें देखने को मिलती हैं। ठीक है, कंफ्यूजन आपको अपने समक्ष बिल्कुल भी नहीं आने देना है दोस्तों। ठीक है, बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ते हुए अब हम देखते हैं कि ये जो हमारे दक्कन के पठार हैं, है ना, अब हमारा ये जो दक्कन का पठारी क्षेत्र है, ये जो पूरा का पूरा हमारा दक्कन का पठारी भूभाग देख रहे हैं दोस्तों, इस दक्कन के पठारी क्षेत्र में आप देखते हैं कि पश्चिम से पूर्व की ओर यहाँ पर आपको ढाल दिखता है। अगर आप लोग दक्कन के पठार को देखें, है ना, और दक्कन के पठार को अगर आप लोग देखते हैं तो ये हमारा पश्चिमी भाग होता है और इधर हमारा पूर्वी भाग होता है। तो दक्कन का जो पठार है उसके अंतर्गत पश्चिम से पूर्व की तरफ ढाल है, है ना। आप देखते हैं कि एक प्रकार से ढलान बनी हुई है। तो अगर आप दक्कन के पठार को देखते हैं तो इसमें ढलान दिखती है आपको। क्या दिखता है दोस्तों, ये आ, इनके अंदर थोड़ी सी ऊपर नीचे ये आपको दिखते हैं। पश्चिम की तरफ से ये ऊपर है और पूर्व की तरफ से आपको दिखते हैं कि दक्कन के जो पठार हैं उनमें आपको क्या दिखता है दोस्तों, ढाल देखने को मिलती है। ठीक है, ऐसे ही है ना, ऐसे ही हमें क्या दिखता है दोस्तों, हमारे कुछ पठारी भाग हमें उत्तर पूर्व दिशा में भी दिख जाते हैं। एकदम हमारे उत्तर पूर्वी भाग में भी हमें हमारे कुछ पठारी भाग दिख जाते हैं। तो हमारे उत्तर पूर्व राज्यों के अंतर्गत अगर आप लोग देखते हैं कि जो हमारा मेघालय हुआ, यहां पर हमें दिखता है दोस्तों कार्बी और अलोंग नामक हमें पहाड़ियां दिखती हैं, है ना। और यहाँ पर कुछ और पहाड़ियां भी, यहाँ पे कुछ और पठारी क्षेत्र भी हमें दिखते हैं, जैसे खासो, है ना, पहाड़ियों का नाम है ये। ऐसे ही आप देखते हैं दोस्तों गारी, खासो गारी, ठीक, और गारो खासी, सॉरी, है ना। आप क्या देखते हैं दोस्तों, यहाँ पर आप देख रहे हैं कि गारो खासी, ये कुछ हमारी क्या है दोस्तों, आप देख रहे हैं कि हमारी पठारी भाग हैं जो हमें भारत के उत्तर पूर्वी राज्यों में मिलते हैं, यानी कि मेघालय के आसपास देखते हैं। और खासो और गारी क्या है, ये पहाड़ों की श्रृंखलाओं का नाम है। बहुत सारे पहाड़ जो हमें कहाँ दिख रहे हैं, मेघालय में दिख रहे हैं। तो एक को नाम दे दिया खासो, एक को नाम दे दिया गया गारी। ठीक है, चलिए एक एक कर कर हमने इनके बारे में आप सभी के सामने डिस्कशन किया। तो भारत का जो प्रायद्वीपीय पठार है उसको हमने देखा। ये मुख्य तौर पर दो भागों में बटा हुआ हमें दिखता है, मध्य उच्च भूमि और दक्कन का पठार, दोनों की विशेषताओं को देखा। और उसी के साथ साथ जो हमारे उत्तर पूर्व के अंदर मौजूद हमारा ये भाग रहा था उसको हमने आप सभी के सामने रखा है। बढ़ेंगे आगे दोस्तों, और यहाँ पर हम लोग कहानी को कुछ और गहराई के साथ आप सभी के साथ डिस्कस करेंगे। अगर आप लोग ध्यान से देखें तो यहाँ पर लिखा है पूर्वी घाट। हमने कहानी की शुरुआत जो करी थी आप सभी के साथ, हमने हिमालय पर्वतों के बारे में पढ़ा, उसके बाद हमने आप सभी के साथ उत्तर के मैदानों के बारे में पढ़ा, और फिर हम लोग आप सभी के साथ हमारा ये जो प्रायद्वीपीय पठार है, हमारे भारत के अंदर मौजूद जो हमारे पठार रहे थे, उनको हमने आप सभी के सामने रखा है। अब इनको तो पढ़ लिया, अब भारत में पर्वत हैं, पहाड़, मैदान है, पठार है, उसके बाद हमें दिखता है दोस्तों क्या, हमें दिखते हैं समुद्र के किनारे, है ना। इन्हें क्या कहा जाता है, इन्हें घाट कहा जाता है। क्या कहा जाता है, इन्हें हम लोग घाट कहते हैं। तो ये अगर आप लोग देखें दोस्तों कि यहाँ पर ही हमें समुद्र दिखेगा, है ना। ये भारत की अगर सीमा है तो यहाँ पर हमें क्या दिखता है दोस्तों, यहाँ पर हमें अरब सागर दिख रहा है, है ना। इधर हमारा अरब सागर है, नीचे हमारा क्या है, नीचे जो है दोस्तों आप सभी को पता है कि नीचे हमारा हिंद महासागर है, हिंद महासागर। और इस तरफ हमें क्या दिखती है दोस्तों, हमारी बंगाल की खाड़ी, है ना। इधर क्या है, हमारी बंगाल की खाड़ी, ठीक है जी हाँ। अब यहां पर हम क्या देखेंगे दोस्तों कि मुख्य तौर पर जो भारत का समुद्र का किनारा है उसकी विशेषताओं को हम लोग आपके सामने डिस्कस करेंगे। और हमारे जो समुद्र के किनारे हैं इनको हमने दो नामों से पुकारा है, ठीक है। हमारे जो समुद्र के किनारे हैं इनको हमने दो नामों से पुकारा है। एक को कहा जाता है क्या दोस्तों, एक को कहा जाता है ईस्टर्न घाट्स। ईस्टर्न घाट्स का मतलब पूर्वी घाट। क्या कहा जाता है, पूर्वी घाट। ईस्टर्न घाट का मतलब पूर्वी घाट, जो पूर्व दिशा में पड़ते हैं। ये पूर्व है तो जो पूर्व दिशा में पड़ने वाले हमारे घाट हैं, ये जो पूरा का पूरा पूर्व दिशा का समुद्र का किनारा है, इसे हम लोग पूर्वी घाट कहते हैं। उसी के साथ साथ इधर ये कौन सी दिशा है दोस्तों, ये जो हमारी दिशा है ये है पश्चिम घाट, है ना। तो जो हमारी पश्चिम दिशा की तरफ पड़ने वाले घाट हैं उसको हम लोग वेस्टर्न घाट कहते हैं या फिर पश्चिम घाट। ध्यान से सुनिएगा, हमने हिमालय पर्वत के बारे में पढ़ा, मैदानी भाग के बारे में पढ़ा, और फिर भारत के अंतर्गत मौजूद जो हमारे पठार रहे हैं उनको हमने पढ़ लिया। अब समुद्र का जो किनारा है वो भी पढ़ेंगे। तो जो किनारा हमारा पूर्व दिशा की ओर पड़ता है उसे पूर्वी घाट कहा, जो किनारा हमारा पश्चिम घाट की तरफ पड़ता है, पश्चिम दिशा की तरफ पड़ता है, उसे हमने पश्चिम घाट कहा। अब सबसे पहले यहां पर हम लोग पूर्वी घाट की बात करेंगे। और पूर्वी घाट कहाँ पड़ेगा दोस्तों, पूर्वी घाट आप सभी को पता है कि पूर्वी घाट हमें पूर्व दिशा की तरफ दिखेगा। तो प्रायद्वीपीय पठार में आप देखते हैं जो पूर्व की तरफ की जो हमारी पहाड़ियां होती हैं उसमें हमें क्या दिखता है दोस्तों कि ये जो हमारा पूर्वी ये ये जो हमारा क्षेत्र है है ना, यहाँ पे अगर आप लोग देखें कि ये जो हमारा पूर्वी घाट है, ये पूरा हमारा पूर्वी घाट आपको दिखता है, ठीक है। ये हमारा क्या है दोस्तों, ये हमारा पूर्वी घाट है। और यहाँ पर इस पूर्वी घाट के आसपास अगर आप लोग देखें कि यहाँ पर जो पाई जाने वाली पहाड़ियां हैं उनकी जो आप देखते हैं दोस्तों कि जो ऊंचाई होती है वो 600 मीटर्स के आसपास होती है। तो पूर्वी घाट्स की तरफ मिलने वाले जितने भी हमारे पहाड़ियां हमें दिख रही हैं वो 600 मीटर के आसपास दिख रही हैं। पूर्वी घाट में जो सबसे ऊंची चोटी दिखती है हमें, पूर्वी घाट में जो सबसे ऊंचा पर्वत हमें दिख रहा है, जो सबसे ऊंचा हमें पहाड़ दिख रहा है दोस्तों, उसका नाम है महेंद्रगिरी। तो पूर्वी घाट में जो सबसे ऊंचा हमें पहाड़ दिखता है दोस्तों उसका नाम है महेंद्रगिरी। और ये जो महेंद्रगिरी पहाड़ है भैया, इसकी ऊंचाई काफ़ी ज़्यादा है, अधिकतर वहां पर 600 मीटर के आसपास है, लेकिन महेंद्रगिरी जो है दोस्तों इसकी ऊंचाई काफ़ी ज़्यादा है, वो 1500 मीटर के आसपास हमें दिख जाता है, है ना। 1500 मीटर के आसपास हमें महेंद्रगिरी जो पहाड़ है, जो पूर्वी घाट में हमें दिखता है, वहां पर हमें दिखता है। ठीक है, बढ़ते हैं आप सभी को आगे। पूर्वी घाट से आप सभी को लेके चलते हैं किस तरफ दोस्तों, हम आप सभी को लेके चलते हैं पश्चिमी घाट की तरफ। ठीक है, पूर्वी घाट देख लिया, ये पूर्व दिशा की तरफ था, ये पूर्व है, है ना। तो जो पूर्व दिशा की तरफ हमारा आ, आ, समुद्र का किनारा रहा था उसे हमने पूर्वी घाट कहा है। यहाँ पर भी हमें पहाड़ियां दिख जाती हैं और यहाँ पर मौजूद पूर्वी दिशा की तरफ जो हमारी पहाड़ियां हैं अधिकतर उनकी ऊंचाई 600 मीटर है, लेकिन इसी में एक सबसे बड़ी पहाड़ी भी है जिसका नाम महेंद्रगिरी है, जो 1500 मीटर के आसपास है। अब पूर्वी पठार से, अब पूर्वी घाट से आप सभी को लेके चलते हैं पश्चिमी घाट की तरफ। ये जो है दोस्तों, ये सारा का सारा हमारा पश्चिमी घाट कहलाता है, है ना। तो दक्कन के पठार से, ये जो हमारा दक्कन का पठार है, ये यहाँ दक्कन का पठार दिख जाता है। दक्कन के पठार से पश्चिम की तरफ, ये पश्चिमी है दोस्तों, जी हाँ, आपको दिशाओं को जरूर याद रखना है। दक्कन के पठार से पश्चिम की तरफ आप क्या देखते हैं दोस्तों, जो पहाड़ियां स्थित हैं उन्हें हम लोग पश्चिमी घाट के नाम से पुकारते हैं और यहाँ पर इसे सहारदी के नाम से भी जाना जाता है। तो पश्चिमी घाट के अंदर जो मौजूद पहाड़ियां हैं उनको हम लोग सहारदी के नाम से भी पुकारते हैं और इनकी जो ऊंचाई है वो नौ से 900 मीटर से छः सोलह सौ मीटर के आसपास होती है। 900 मीटर से 1600 मीटर के आसपास आप देखते हैं कि हमारी पश्चिमी घाट की तरफ आप देखते हैं कि हमारी पहाड़ियों की ऊंचाई होती है। पूर्वी घाट में कम है, पश्चिमी घाट में 1600 मीटर के आसपास आपको दिख जाती है। और पश्चिमी घाट के अगर हम लोग देखें तो जो सबसे ऊंची चोटी है, हमारा ये जो पश्चिमी घाट है इसमें जो सबसे ऊंची चोटी हमें दिखती है उसका नाम है अनाईमुड्डी। और ये जो अनाईमुड्डी है इसकी जो ऊंचाई है वो 2695 है, 2695 मीटर आप देखते हैं दोस्तों। पश्चिमी घाट के अंतर्गत मौजूद एक पहाड़ हमें दिखता है, इसकी जो हाइट है वो 2695, 2695 मीटर हमें दिखती है। और नीलगिरी की पहाड़ियां भी आपको इसी के अंतर्गत दिख जाती हैं, जो दक्षिण भारत की दूसरी सबसे छोटी है। तो अगर आप लोग साउथ इंडिया में अधिकतर देखते हैं कि जो हमारे ऊंचे ऊंचे पहाड़ रहे हैं वो मुख्य तौर पर हमें वेस्टर्न घाट्स यानी कि पश्चिम घाट की तरफ ही हमें दिखते हैं। इसके अंतर्गत हमें अनामुडई दिख रहा है दोस्तों, जो लगभग दो हज़ार छः सौ पंचानवे मीटर ऊंचा है। उसी के बाद एक और जो ऊंचा पर्वत हमें दिखता है वो भी पश्चिमी घाट में हमें दिख रहा है, जिसका नाम है नीलगिरी पहाड़ियाँ, और ये लगभग दो हज़ार छः सौ सैंतीस मीटर ऊंचा है। तो पश्चिमी घाट में ऊंची पहाड़ियाँ हमें दिखती हैं, पूर्वी घाट में नहीं। ठीक है, तो यहां तक तो हमने दोस्तों आप सभी के साथ अपनी क्लास के संदर्भ में अगर हम लोग देखें तो हमने बहुत सारी बातों को आप सभी के समक्ष डिस्कस किया है, है ना। तो रिवीजन करते हैं पहले कि हमने पढ़ा क्या है। सबसे पहले एक एक कर कर इसको डिस्कस करने की कोशिश करें। हमने अपनी आज की क्लास में आप सभी के साथ उत्तरी मैदानों की कहानी को देखा। उत्तर के मैदान, पंजाब का मैदान, गंगा का मैदान और ब्रह्मपुत्र का मैदान देखा। आकृति के हिसाब से इसे भाबर, तराई, भांगर और खादर में बांटा गया है। इसके बाद प्रायद्वीपीय पठार होता क्या है वो देखा। इसके दो रूप, मध्य उच्च भूमि और दक्कन के पठार की विशेषताओं को देखा। पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट क्या होता है और इनमें कौन कौन सी ऊंची ऊंची पहाड़ियां हैं उसको हमने एक एक कर कर आप सभी के सामने डिस्कस किया है। अब दोस्तों एक एक कर कर हम लोग इस चैप्टर से संबंधित जो हमारे क्विज के सवाल रहे हैं उसको एक एक कर कर हम लोग डिस्कस करते हैं। ठीक है, सबसे पहला सवाल है कि जो हमारे दक्कन का पठार है वो किस भूभाग का है? क्या वो आयताकार है? दक्कन का जो हमारा पठारी भाग है वो कैसा है? आयताकार है, त्रिभुजाकार है, गोलीय है या फिर गोल है या फिर इनमें से कोई नहीं? बहुत अच्छा सवाल है और जल्दी से आपको इसके आंसर को पेश करना है कि दक्कन का पठार किस आकार का हमें दिख जाता है। ये आंसर आपको हमें पेश करना है दोस्तों। तो अगर आप लोग देखेंगे जो हमारे दक्कन का पठार है वो मुख्य तौर पर त्रिभुजाकार हमें दिखता है। कैसा दिखता है दोस्तों? ये अगर आप लोग देखें कि यहाँ पर हमें हमारा दक्कन का पठार दिखता है, तो दक्कन का पठार मुख्यतः मुख्यतः त्रिभुजाकार भूभाग का हमें दिखता है, त्रिभुजाकार वाले क्षेत्र में हमें दिखता है। ऑप्शन बी जो है दोस्तों वो बिल्कुल सही बनता है। अगला सवाल है कि एक स्थलीय भाग जो तीन तरफ से समुद्र से घिरा हो, ऐसी जमीन जो तीन तरफ से पानी से घिरी होती है उसे क्या कहा जाता है? तट, प्रायद्वीप, द्वीप या फिर इनमें से कोई नहीं। आप सभी को पता है कि जमीन का ऐसा टुकड़ा जो तीन तरफ से पानी से घिरा होता है, जैसे अगर आप लोग भारत के निचले भाग को देखते हैं, यहां पर आप देखते हैं कि अरब सागर है, ठीक है, जी हाँ। उसी के साथ आप देखते हैं कि यहां पर हमें दिखता है हिंद महासागर, हाँ जी, हिंद महासागर दिखता है। उसी के साथ हमें यहां पर दिखता है दोस्तों क्या, बंगाल की खाड़ी। तो जमीन का ऐसा भूभाग जो तीन तरफ से पानी से घिरा होता है उसी को हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों, उसी को हम लोग प्रायद्वीप कहते हैं। और जो चारों तरफ से पानी से घिरा होता है, जो चारों तरफ से पानी से घिरा होता है उसे हम लोग द्वीप कहते हैं। तो एक ऐसी जमीन जो तीन तरफ से पानी से घिरी है उसे हम लोग प्रायद्वीप कहेंगे, ऑप्शन बी। ठीक है, तो ये क्या है दोस्तों, ये हमारा एक प्रायद्वीप है। अगला सवाल है कि हिमालय से निकलने वाली नदियां जहां विलुप्त हो जाती हैं उसे क्या कहा जाता है, है ना। कि जब हमारे आप देखते हैं कि हिमालय पर्वत से नदियां निकलती हैं और नदियां निकलने के बाद आपको दिखता है कि जब मैदानी भाग में आते हुए वो एक जगह पर आपको दिखता है कि आ, आपको दिखता है कि वो विलुप्त हो जाती हैं, उसे क्या कहा जाएगा? भांगर, खादर, बाभर, भाबर या फिर तराई। चार ऑप्शंस हैं। आप सभी को पता है उसे भाबर कहा जाता है और भाबर के अंदर जो उसका आकार है वो बहुत कम है, चौड़ाई बहुत कम है और इसी वजह से आप देखते हैं कि भाबर क्षेत्र के अंदर जो नदियां होती हैं दोस्तों आपको विलुप्त होते हुए दिखती हैं। ऑप्शन सी हमारा बिल्कुल सही बनता है। अगला सवाल है कि झारखंड इनमें से किस पठार के अंतर्गत हमें आता हुआ दिखेगा? जो झारखंड का क्षेत्र है वो दक्कन के पठार में आता हुआ दिखेगा, मालवा के पठार में आता हुआ दिखेगा, कार्बी एंग्लोर पठार के अंतर्गत आता हुआ दिखेगा या फिर छोटा नागपुर। तो अगर आपने भारत के मानचित्र को देखा होगा, यहाँ पर हमारा झारखंड पड़ता है और छोटा ये जो झारखंड है ये छोटा नागपुर पठार के अंतर्गत हमें आता हुआ दिखता है, यानी कि मध्य उच्च भूमि के अंतर्गत आता हुआ दिखता है। ऑप्शन डी हमारा बिल्कुल सही है। तो दोस्तों ये तो हमारी आज की क्लास और इससे संबंधित हमारे क्विज के क्वेश्चंस रहे थे। आशा करते हैं कि हमारी ये जो आज की क्लास रही है आप सभी के लिए बहुत ही फायदेमंद रही है। आपको आज की क्लास के होमवर्क के क्वेश्चंस हमारी ऐप पे मिल जाएंगे, तो कृपया करके वहां से आप लोग अपने होमवर्क के क्वेश्चंस को ज़रूर कीजिएगा। इसी आशा और उम्मीद के साथ कि आप सभी बच्चों को हमारी आज की क्लास ये बहुत पसंद आई होगी, मैं आप लोगों से लेता हूं विदा। हमारी मुलाकात होगी नेक्स्ट क्लास में और उसके अंतर्गत हम लोग इस चैप्टर का लेक्चर नंबर थ्री आप सभी के साथ डिस्कस करेंगे। तब तक आप सभी लोग अपना ध्यान रखें। आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।